Hello everyone, welcome to Mind Boosting Classes. इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय samajik vigyan की कार्यपत्रक छः करेंगे। तिथि है इसकी 28 जुलाई 2021 और इसका उप विषय है महासागर। इसको शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट। जैसा कि आपने पिछली वर्कशीट में महाद्वीपों के बारे में जाना कि पृथ्वी के बड़े भूभाग को जिसकी सीमा स्पष्ट पहचानी जा सके उसे महाद्वीप कहते हैं। तो हमने महाद्वीपों के बारे में जाना था, पृथ्वी पर बहुत बड़े-बड़े भूभागों को हम क्या कहते हैं? महाद्वीप कहते हैं। महाद्वीप के अंदर बहुत सारे देश होते हैं, है ना। आज हम महासागरों के बारे में जानेंगे जो इन महाद्वीपों को चारों ओर से घेरे रहते हैं। महासागर, ठीक है, जो कि महाद्वीपों को चारों ओर से घेरे रहते हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का 97% से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है। तो महासागरों में जल का यानी जो पानी है धरती पर, उसमें 97% तो महासागरों में ही पाया जाता है पानी का। महाद्वीपों की तरह महासागर की सीमा स्पष्ट नहीं होती। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमश पांच प्रमुख महासागर हैं। तो कितने महासागर होते हैं? पांच प्रमुख महासागर होते हैं। कौन-कौन से? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर तथा आर्कटिक महासागर। ठीक है, ये पांच प्रमुख महासागर हैं। सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है और सबसे छोटा है आर्कटिक महासागर। ठीक है, तो ये यहाँ पर पांच प्रमुख महासागरों के नाम हैं। नीचे दिए गए इन चित्र, नीचे दिए गए चित्र में इन महासागरों में स्थिति पहचानिए। तो देखते हैं कहाँ कहाँ है महासागर, हमें ये बताना है, यहाँ पर देखना है। तो देखिए, सबसे पहला ये हिंद महासागर है। यहाँ पर दोनों तरफ प्रशांत महासागर है, यहाँ अटलांटिक महासागर है, ठीक है, यहाँ पर आर्कटिक महासागर है और यहाँ दक्षिणी महासागर है, क्योंकि ये दक्षिण की तरफ है। ठीक है, तो इस तरीके से पांचों के पांचों प्रमुख महासागर यहाँ पर दिए गए हैं। ठीक है, तो ये आप देख लीजिएगा कहाँ पर क्या है और इनके नाम ज़रूर याद कीजिएगा पांचों प्रमुख महासागरों के, प्रशांत, अटलांटिक, हिंद, दक्षिणी और आर्कटिक। ठीक है, और बच्चों देखिए, जो हमारा चैनल Mindboostingclasses है, जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हैं, इस पर हम हर महीने के आखिरी हफ्ते में एक क्विज या फिर कंपटीशन करवाते हैं। लेकिन अब से हमने एक नया चैनल बनाया है Mind Boosting Competition। अब से जितने भी कॉम्पिटिशन्स और क्विजेस हुआ करेंगे वो हमारे नए चैनल Mindboostingcompetitions पर ही हुआ करेंगे। और अभी हाल ही में हम एक कंपटीशन करवाने वाले हैं जिसका नाम है टैलेंट कंपटीशन। अगर आप टैलेंट कंपटीशन में हिस्सा लेना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि उसमें क्या करना है, तो वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। उस वीडियो में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दी है टैलेंट कंपटीशन के बारे में, तो ज़रूर देखिएगा, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आइए प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान भरिए। पृथ्वी पर कुल डैश महासागर हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा पांच प्रमुख महासागर हैं। ठीक है, पृथ्वी पर कुल पांच प्रमुख महासागर हैं। दूसरा प्रश्न है, सबसे बड़ा महासागर डैश है। तो अभी मैंने आपको बताया सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है। ठीक है, प्रश्न दो पूछा गया है, किस महासागर का नाम हमारे देश पर रखा गया है? तो इसका उत्तर आ जाएगा हिंद महासागर। हिंद महासागर का नाम हमारे देश पर रखा गया है। आपको पता ही होगा हिंदुस्तान हमारे देश का नाम है और हिंद महासागर बन गया हिंदुस्तान में से ही निकलकर, तो हमारे देश के नाम पर हिंद महासागर का नाम रखा गया है। तो ये हमारी वर्कशीट खत्म होती है। कैसी लगी ज़रूर बताइए, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.